हेलो नमस्कार, स्वागत है आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस चीज़ का फॉर्म आ चुका है। जी हाँ, यदि आप बचपन में या क्लास हाई स्कूल में भी आप सोच लिया है कि मुझे इंजीनियरिंग करना है तो उसके लिए पहली सीढ़ी पॉलिटेक्निक का फॉर्म आ चुका है। यदि आप भरना चाहते हैं तो इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी है, कौन लोग भर सकते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल्स में आपको बताने वाले हैं। हम आपको बता दें 18 तारीख को ये फॉर्म आ चुका है। इसके बाद आप एलिजिबल हो चुके हैं। अगर आप इसमें भरना चाहते हैं तो आपकी एलिजिबिलिटी क्लास टेंथ होना चाहिए, ट्वेल्थ होना चाहिए और आईटीआई होना चाहिए। यदि ये आप पास आउट कर चुके हैं तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें कितनी फीस है, कितने तारीख की इसकी लास्ट डेट है, तो चलिए इसके बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। अगर ये फॉर्म आप देखना चाहते हैं तो आपको गूगल पे सर्च करना होगा सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, वहाँ पे आपको जेई कब 2019 पॉलिटेक्निक का मिल जाएगा। चलिए इसके फीचर्स बता देते हैं कि क्या-क्या इसमें एलिजिबिलिटी के लिए दिया गया है। इसका पोस्ट डेट 18 दिसंबर 2018 पाँच बज के ग्यारह मिनट शाम को ये पोस्ट हो चुका था। उतने समय पे एलिजिबल हो चुके हैं जो लोग भरना चाहते हैं। ये केवल यूपी के लिए है, ना कि किसी अदर स्टेट के लिए है। चलिए इसमें और बात कर लेते हैं क्या-क्या दिया गया है। तो इसमें यहाँ पे आपको दिख सकता है जनरल ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये फीस है, एससी एसटी के लिए दो सौ रुपये फीस है। तो वो लोग भर सकते हैं जो जनरल ओबीसी एससी एसटी है, उनके लिए क्या-क्या फीस दिया गया है। अब बात करें इससे लास्ट डेट की, तो लास्ट डेट है 28 फरवरी 2019 को। इसके लास्ट फेज फीस पेमेंट करने की फीस है 28 फरवरी 2019, उसी दिन लास्ट पेमेंट भी आपको करना पड़ेगा। एडमिट कार्ड आपको अप्रैल 2019 में अवेलेबल मिल जाएगा। और रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट उसके मई के सेकंड वीक में मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ये दोनों डिटेल्स आपको अच्छे से जान लेना है। जानने के बाद चलिए बताते हैं कि किसकी क्या एलिजिबिलिटी के लिए क्या-क्या दिया गया है। जैसे अगर आप ए ग्रुप भरना चाहते हैं तो क्लास टेंथ में आपको 35% पास करना होगा, जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ अनिवार्य है। यदि आपका physics chemistry math high school में नहीं है तो आप पॉलिटेक्निक नहीं कर सकते हैं। क्लास टेंथ के लिए ये बताया गया है। इसी तरह से और बात करें तो क्लास टेंथ अगर आप एग्रीकल्चर से हैं तो आपको दूसरा ग्रुप लेना पड़ेगा, जैसे ग्रुप बी है, ग्रुप सी है, इसमें लेना पड़ेगा। लेकिन ग्रुप ए के लिए केवल फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना बहुत ही अनिवार्य है। चलिए और बात कर लेते हैं टेंथ ट्वेल्थ के लिए। इंटरमीडिएट के लिए बोला है यहाँ पे exam and Hindi and English subject in Hindi school and intermediate level exam. मतलब आप हिंदी से हैं या इंग्लिश से हैं, कोई भी मीडियम से आप अगर हैं तो ट्वेल्थ पास आउट भी हैं तो आप यहाँ पे भर सकते हैं। तो ये सारा डिटेल्स पढ़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में इसका pdf फाइल मिल जाएगा, वहां से भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं। चलिए दिखाते हैं कहां से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। तो अप्लाई ऑनलाइन ग्रुप ए, अगर आप यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करते हैं तो आपको ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे कैसे कैसे फिलअप करना है इसके लिए आप साइबर कैफे पे जाए, वहाँ पे आप फिलअप कर लीजिए। यदि आपको खुद भरने आता है तो डायरेक्ट जो भी डिटेल्स मांगा जा रहा है वो भर के रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। इस तरह से ये सारा डिटेल्स हो जाएगा। अगर आप अदर ग्रुप का भरना चाहते हैं तो अदर ग्रुप के लिए सेकंड पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से खुलेगा। खुलने के बाद जो भी डिटेल्स मांगा जा रहा है उसको भर दीजिए, आपका फाइनल सबमिट हो जाएगा।